Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं HPSSC Hamirpur की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस और ये सारी नोटिफिकेशन पिछले कल यानी 18 मई की हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पिछले कल जितनी भी नोटिफिकेशन आई वो सारी रिकमेंडेशन है Waiting Panel से अलग अलग पोस्ट कोड के लिए। तो कुछ लोगों को डाउट रहता है कि Waiting Panel कब आता है। जब भी किसी पोस्ट कोड का फाइनल रिजल्ट आता है तो उसके साथ उसके जो डॉक्यूमेंटेशन में जो कैंडिडेट गए होते हैं उनके मार्क्स सभी के जो डॉक्यूमेंटेशन में गए होते हैं, एक फाइनल रिजल्ट, उसके बाद जिन्होंने सबने स्क्रीनिंग टेस्ट दिया होता है उन सबके मार्क्स, इसके अलावा आपको Waiting Panel और कट ऑफ सबकी पीडीएफ देखने को मिल जाती है। तो उसी टाइम Waiting Panel आता है। और अगर आपका Waiting Panel में पहला दूसरा नंबर है मतलब किसी भी कैटेगरी में, तो आप Waiting Panel को ज़रूर देखते रहिए। कई बार ये पाँच छः महीने बाद भी एक्टिव होता है, तो आप इस पर मतलब अगर आपका नाम Waiting Panel में होता है तो आप ज़रूर HPSSC की जो नोटिफिकेशंस आती हैं उनको देखते रहिए, क्योंकि कई बार पोस्ट जो होती है, जैसे कई बार जो लेटर होता है वो आपके पास थोड़ा लेट पहुंच जाता है या आप घर में नहीं होते हैं, उस वजह से क्या होता है कि डिपार्टमेंट आपको टाइम देता है कि इतने दिन के अंदर आपको ज्वाइन करना होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो ये Waiting Panel था post TGT arts post code seven nine five, तो इसका Waiting Panel भी दो तीन बार एक्टिव हो चुका है, तो आप देख सकते हैं इसको भी। इसके अलावा जो नेक्स्ट है वो junior officer supervisor trainee IT at SO level post code eight four one. Next है junior draftsman post code eight zero zero और नेक्स्ट है computer assistant post code seven eight five और जो फाइनल है वो है hostel superintendent post code seven nine two. तो कुछ ये से पाँच तीन और दो पाँच ये पोस्ट कोड थे जिनके Waiting Panel पिछले कर ये नोटिफिकेशन आई, तो मैंने आपको बता दिया। और जो होता था पहले जो फाइनल आंसर की थी वो आपके फाइनल रिजल्ट के साथ आती है, लेकिन अब ऐसा नहीं होता है। जब स्क्रीनिंग टेस्ट रिजल्ट आता है तो उसी के साथ फाइनल आंसर की आ जाती है। अगर किसी पोस्ट कोड की फाइनल आंसर की नहीं आती है तो उसका मतलब ये होता है कि किसी ने मतलब अपनी जो क्वेरी होती है वो नहीं भेजी हुई है HPSSC को, अगर कोई क्वेश्चन वहाँ पे गलत था, और अगर भेजी हुई है तो उसमें से कोई उनको जेन्युइन नहीं लगी तो उन्होंने आंसर की में कोई चेंज नहीं किया। और अगर आंसर की में कोई चेंज नहीं होता है तो फाइनल आंसर की नहीं आती है। जो टेंटेटिव प्रोविजनल आंसर की होती है उसी को फिर आ, मतलब उसी के बेसिस पे होता है। जो आपके screen test screening test marks होते हैं वो आपके उसी प्रोविजनल आंसर की के अकॉर्डिंग होते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।